यह सुप्रिम कोर्ट का एत्यासिक फेसला था और इस फेसले को कानुनन और धार्मिक तरीके से दोनों ही तरीके से बहुत अच्छी तरीके से सुप्रिम कोर्ट ने इस निर्ने को दिया है और इस निर्ने को हम सभी माने भी यह हमारी कपील है क्योंकि यह जो निर्ने था यह हमारे विश्वास का निर्ने था एक धार्मिक आस्ता का निर्ने था और उन्होंने बहुत यह अच्छी तरीके से पूरी चीज को स्टेडी किया और मैं तह दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा जितने भी हमारे जज थे पांचों उनको और पूरी टीम जो इसके लिए काम कर रही थी उनको और लंबे समय से ये जो विवाद था वो चलता हुआ आ रहा था आज उसका हल हुआ है और पुरे देश में खुसी का माहूल है औ वो भी सारे जो साक्षे हैं उनको देखते वे हुआ है और नरेंदर मोदी जी को भी तह दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा मैं इसके लिए और पुरे देश वासी खुसी के माहूल को जीतना समझ करके एक विश्वास और धर्म की आस्ता के रूप में ले और इसे झाल